Welcome to Naidu Anna kitchen. आज हम लोग गार्लिक अंडा मसाला बना रहे हैं, बहुत अच्छा लगेगा और ये चावल का साथ रोटी का साथ खाना में मज़ा आएगा। बहुत अच्छा सब्जी है, मज़ा आएगा खाने में भी इसको। और इसको कैसे बनाते हैं हम लोग सीखते हैं पहले। चलो एक कढ़ाई ले लीजिए, उसमें है ना 4 चम्मच तेल डाल दीजिए। तेल को गर्म होने दो। इसमें है ना अंडा को फ्राई करेगा, इसीलिए थोड़ा ज़्यादा तेल लिया हूँ। अब उसमें है ना आधा चम्मच हल्दी पाउडर डाल के उसमें मिक्स कर लीजिए। अंडा को मैंने पहले से उबाल दिया, उसको छिलका निकाल के ना वो चाकू से है ना हल्का से काटा हूँ और वो अंडा को उसमें ऐड किया हूँ। अंडा को ना ये लाइंस मारा था उस साइड में, एक एक अंडा को ना दोनों तरफ लाइन मारा था कि वो मतलब उसका बबल्स नहीं आएगा। और ये फ्राई होने के बाद इसको निकाल दीजिए, इसको साइड करिए। उसी तेल में जो कढ़ाई में हम लोग तेल डाला ना, उसी तेल पे 2 मिर्चियाँ डाल दीजिए और ये curry leaves से थोड़ा से डाल दीजिए। अब इसको हल्का से फ्राई होने दो। 1 कप chopped onion डाल दीजिए इसमें। इसको अच्छा तरफ से पका दीजिए। ये थोड़ा ब्राउन कलर आना चाहिए। 2 मिनट लगेगा, इसको ढक्कन लगा के कुक कर लीजिए। जैसा ये थोड़ा कलर चेंज हुआ ना और थोड़ा पक गया है, इसमें ना मैं अदरक लहसुन पेस्ट ऐड किया हूँ 1 चम्मच। जो अदरक लहसुन पेस्ट का जो स्मेल है ना वो निकलने तक इसको कुक होना चाहिए। इसको ढक्कन लगा के थोड़ा कुक कर लीजिए 2-3 मिनट के लिए। जैसे ये कुक हो गए ना, इसको थोड़ा मिक्स करके इसमें है ना आपका टेस्ट का अनुसार साल्ट ऐड कर लीजिए। उसमें हल्दी है ना आधा चम्मच डालिए। ये लाल मिर्ची है 1 चम्मच और आधा चम्मच डालिए, आपको जितना स्पाइसी चाहिए उतना लगाइए। और कोरिएंडर पाउडर है 1 चम्मच डाल दीजिए। जीरा पाउडर है 1 चम्मच डाल दीजिए। मिर्ची है ना आप देख लीजिए, अगर स्पाइसी लगेगा तो थोड़ा ऐड कर लीजिए, स्पाइसी कम चाहिए जिसको उसको थोड़ा कम ऐड कर लीजिए, क्योंकि ऑलरेडी हम ग्रीन चिल्ली डाला है। और ये 1 कप टमाटर जूस है, मतलब ये मैंने 2 टमाटर बड़ा वाला लिया हूँ, इसको मैंने अच्छे से पिसा लिया।
उसको ऐड करके ना लो फ्लेम में अभी कुक करना। इसको बढ़िया से मिक्स करके ना इसको अच्छे से पकने तक इसको ऊपर ढक्कन लगा के 4-5 मिनट बढ़िया से कुक करना। जैसे ये कुक हो गया ना, उसका जो पूरा पानी निकल गया ना, तो इसमें अभी एक गिलास पानी ऐड कर लीजिए। ये लगभग 200 ml है, तो 200 ml का पानी ऐड कर लीजिए, थोड़ा ग्रेवी भी आएगा उसका। इसको है ना वैसे ही 2 मिनट कुक होते हो। ये कश्मीरी लाल मिर्ची है 1 चम्मच है, और आधा चम्मच हम चिकन बिरयानी मसाला ऐड किया था। और कुछ लोग चिकन मसाले भी होगा तो चिकन मसाला ऐड कर लीजिए, कोई दिक्कत नहीं। इसको अच्छे से पकने दो। और उसी में 2 मिनट के बाद है ना, ये जो गार्लिक से मैंने 4 लिया हूँ उसको ऊपर थोड़ा सा छिलका निकाल दिया और उसको उसमें डाल दिया। और ये अच्छे से पकने दो, मतलब ये है ना कुक होना चाहिए। इसके लिए 5 मिनट लगेगा। तो ऊपर ढक्कन लगा के 5 मिनट के बाद इसको है ना बढ़िया से मिक्स करके इसमें है ना आप लोग जो पहले से जो फ्राई किया वो जो अंडा है ना उसको ऐड कर लीजिए। जैसा ये अंडा डालने के बाद है ना हल्का से मिक्स कर दीजिए। मिक्स करके है ना इसको ढक्कन लगा के है ना लगभग है ना 6-7 मिनट इसको कुक होना चाहिए लो फ्लेम में। एक को देखो बढ़िया तेल भी ऊपर आ गया है ना। जैसा ये कुक हो गया ना तो इसमें है ना अभी हम थोड़ा से है ना धनिया पत्ता ऐड कर लेते हैं। और ये धनिया पत्ता ऐड करके है ना इसको है ना 2-3 मिनट कुक कर लीजिए और लो फ्लेम में ही। अब ये रेडी हो गया ऑलमोस्ट। अब ये खाने का तैयार हो गया। और ये चावल का साथ तो रोटी का साथ ये खाने में ना बहुत मज़ा आएगा। Thank you for watching. Please subscribe my channel, support करिए मुझे। Thank you.